जय हिंद दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 का biology का चैप्टर 3 है वनस्पति जगत यानी कि प्लांट किंगडम, और इसका हम लोग आज 40 एमसीक्यू देखेंगे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा आपके final exam and weekly test 31 August को जो होने वाला है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। 40 एमसीक्यू आपसे पूछा जाएगा और एक तरह का इस वीडियोस को ना हो सकता है आपके पास इस पीडीएफ से आपने पढ़ाई कर लिया होगा, लेकिन आप लोगों को करना क्या है ना कि आप लोगों को सिर्फ प्रैक्टिस लगाना है, ठीक है। आप लोगों को सिर्फ टेस्ट समझ करके ये वीडियो को देखना है और हमसे पहले आंसर करना है। इसके बाद आप हमें लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि 40 में आपका कितना सही होता है। तो वीडियो जो है लाइक कर दीजिएगा, सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सवाल पे हम लोग आएंगे स्टार्टिंग में। पहला सवाल देखिए, जो इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं वो इंग्लिश वाले सवाल को देख सकते हैं और जो हिंदी मीडियम के छात्र हैं तो वो हिंदी मीडियम के सवाल पे फोकस करेंगे। वैसे हम हिंदी मीडियम से ही पढ़ा रहे हैं, ठीक है। पहला सवाल देखिए क्या है आपका, कह रहा है कि पुष्पी पादपों का वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया। तो पुष्पी पादपों का जो वर्गीकरण किया गया था, फूली, पुष्पी पादप मतलब क्या, पादप मतलब पौधा और पुष्पी मतलब फूल, फूल वाले पौधों का जो वर्गीकरण किया गया वो किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा बेंथम एवं हुकर के द्वारा। किसके द्वारा? बेंथम एवं हुकर के द्वारा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर ना एक आप ट्रिक लगा लेना कि पुष्पी पादप का बात जब भी करेगा ना तो पुष्प मतलब फूल, तो आप किसको फूल दे रहे हो भाई, आप किसी के बर्थडे पर जो है फूल दे रहे हो, ठीक है। बर्थडे यानी बेंथम, दोनों नाम मिलता जुलता है, बस छोटा सा ये बात याद रखना, आपसे ऑप्शंस कभी गलत नहीं होगा। अगले सवाल पे आइए, क्वेश्चन नंबर 2 में आपसे कह रहा है कि निम्न में से कौन सा वर्गीकरण तंत्र जीवों में विकासीय संबंध पर आधारित है। यानी कि अब कौन सा तंत्र जो होगा जीवों में विकासीय संबंध पर आधारित है, तो जाति वृत्तीय वर्गीकरण तंत्र कौन सा हो जाएगा, जाति वृत्तीय वर्गीकरण तंत्र, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आते हैं, कह रहा है कि इनमें से कौन कॉलोनीय शैवाल है, ठीक है, इनमें से कौन कॉलोनीय शैवाल है, तो वॉलवॉक्स, ठीक है, क्या हो जाएगा, वॉलवॉक्स। दोनों नाम काफ़ी टफ है, जानता हूँ याद नहीं होगा तो चलिए ट्रिक लगाते हैं। कॉलोनिया से मतलब क्या हो जाता है, कॉलोनी। आप कॉलोनी से कॉलोनी याद रखते हैं ना, कोई भी कॉलोनी बनता है, एक मोहल्ले टाइप का बनाया जाता है जहाँ पे लोग रहते हैं। तो जब कोई कॉलोनी बनता है ना तो उसको कॉलोनी तब बनेगा, देखिए ओपन कोई भी बस्ती अगर कोई घर बन रहा है यहाँ पे तो ओपन कभी भी वो कॉलोनी नहीं बनता है, उसको ना चारों तरफ से घेरना होगा। तो उसको कैसे घेरेंगे हम लोग, वॉल से घेरेंगे। कैसे घेरेंगे, वॉल। वॉल मतलब क्या होता है, दीवार। तो उसको कैसे घेरेंगे, वॉल से घेरेंगे। जब आप किसी भी जगह जहाँ पे लोग रह रहे हैं और उसको आप वॉल से चारों तरफ घेर देंगे तो वो क्या बन जाएगा, एक कॉलोनी बन जाएगा। क्या बन जाएगा, कॉलोनी बन जाएगा। बात समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ से आप इसको ट्रिक लगा करके याद कर सकते हो। टफ था इसीलिए ट्रिक लगाना आवश्यक है ताकि आप लोगों को याद हो सके। क्वेश्चन नंबर चार पे आते हैं, कह रहा है इनमें से कौन तंतुमयी शैवाल है। अब इनमें से कौन होगा भाई तंतुमयी शैवाल, आपको यहाँ पे पहचानना है। राइट आंसर हो जाएगा स्पाइरोगैरा। क्या हो जाएगा, स्पाइरोगैरा जो है यहाँ पे तंतुमयी क्या है, शैवाल है। ठीक है, अच्छा सवाल है ये वाला, याद रखिएगा। फीता की तरह लंबा कुंडलित क्लोरोप्लास्ट किसमें होता है? तो फीता की तरह लंबा कुंडलित जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो होता है स्पाइरोगैरा में होता है। किसमें होता है, स्पाइरोगैरा में होता है। ठीक है, अगला सवाल है हमारा, किस शैवाल में फ्लैजिला युक्त युग्मक माप में समान होता है? यानी कि किस शैवाल में फ्लैजिला युक्त युग्मक जो है वो माप में सामान्य होता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, यूलोथ्रिक्स। क्या हो जाएगा, यूलोथ्रिक्स। ठीक है, अगला सवाल है हमारा, फ्लैजेला विहीन समान माप में युग्मक किसमें पाया जाता है? तो फ्लैजेला जो पाया जाएगा वो स्पाइरोगैरा में पाया जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ पे आइए, कहा जा रहा है इसमें से किसके द्वारा एगार प्राप्त किया जाता है? यह सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो गिंगटीना, ग्रेसिलेरिया और जिलेडियम, इनमें से सभी हो जाएगा option number D. Question number nine पे आइए, कह रहा है निम्न में से किस शैवाल का उपयोग अंतरिक्ष यात्री भोजन के रूप में करते हैं? काफ़ी अच्छा सवाल है, एग्जाम में पूछा जाना योग्य है। तो क्लोरेला का उपयोग किया जाता है और स्पिरुलाइना का उपयोग किया जाता है, यानी कि ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस पे आइए, कहा जा रहा है हरा शैवाल में कौन सा क्लोरोफिल प्रभावी होता है? तो हरा शैवाल में कौन सा प्रभावी होगा वो आपको बताना है। कहाँ गया भाई इसका ऑप्शंस, इसमें ऑप्शंस गलत है। देखिए यहाँ पर ना मतलब इसका दिया ही नहीं है कि कौन आपको बोलना है, ए बी बी सी, इसको आप छोड़ दो। ठीक है, दो ऑप्शंस देगा तब ये राइट आंसर होगा इसका, जहाँ पे गड़बड़ है। हरे शैवाल की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? ये भी सवाल काफ़ी अच्छा है और इम्पॉर्टेंट है। तो ये जो हरा शैवाल होता है इसकी कोशिका भित्ति जो होता है सेल्यूलोज और पेक्टोज की बनी होती है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए, कहा जा रहा है कि फियोफाइसी यानी भूरा शैवाल में संचित भोजन किस रूप में रहता है? तो किस रूप में रहेगा? तो ये रहेगा मैनिटोल लेमिनेरिन में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह पे आइए, कहा जा रहा है भूरा शैवाल की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो भूरा शैवाल की जो कोशिका भित्ति जो बनी होती है ना वो बनी होती है सेल्यूलोज की।
एल्जिन की, स्टार्च की या ए और बी दोनों। तो यहाँ पे होगा सेलुलोज और एल्जिन, ठीक है, ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टीन पे, कहा जा रहा है निम्न में से किस शैवाल में नाशपाती के आकार वाला जूस्पोर पाया जाता है? तो कौन से शैवाल में पाया जाता है? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भूरा शैवाल, ठीक है। अगले सवाल पर आइए, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा कि इनमें से कौन फियोफाइसी का उदाहरण है? तो फियोफाइसी का उदाहरण आपको बताना है। चलिए इसके ऑप्शंस को देखते हैं। सागर, सरगाम, सरगाम, सरगासम, लैमिनेरिया, एक्टोकार्पस या फिर इनमें से सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तीनों हो जाएगा, इनमें से सभी, ऑप्शन डी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आता है सिक्सटीन में, कहा जा रहा है कि किस वर्णक के कारण शैवाल का रंग लाल होता है? काफ़ी अच्छा सवाल है और ये सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा फाइकोएरिथ्रिन, ठीक है। शैवाल का रंग लाल होता है फाइकोएरिथ्रिन, ठीक है, क्रिथ्रिन नहीं है, रिथ्रिन है, इसको याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर ये कह रहा है कि लाल शैवाल यानी कि रोडोफाइसी में भोजन किस रूप में संचित रहता है? तो जो लाल शैवाल है उसमें भोजन जो होता है वो फ्लोरिडियन स्टार्च के रूप में संचित रहता है, ऑप्शन सी। क्वेश्चन अठारह है, इनमें से कौन रोडोफाइसी का उदाहरण है? तो इनमें से जो रोडोफाइसी का उदाहरण होगा वो हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा, ऑप्शन डी, ग्रेसिलेरिया, पोरफायरा और जिलेडियम, ठीक है, तीनों होगा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे आइए, कहा जा रहा है पादप जगत का उभयचर किसे कहा जाता है? तो पादप जगत का जो उभयचर होता है ना वो कहा जाता है ब्रायोफाइट को। किसको कहा जाता है? ब्रायोफाइट को। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग ट्वेंटी पे, ब्रायोफाइट की मुख्य मुख्य कार्य कैसी, मुख्याय कैसी होती है? ठीक है, तो right answer option number C, अवगुणित होती है। कैसी होती है? अवगुणित होती है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन, किस ब्रायोफाइट में पीट प्राप्त होता है? यानी कि किस ब्रायोफाइट से पीट प्राप्त होता है आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, स्फेगनम, ठीक है, स्फेगनम। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग ट्वेंटी टू पे, कहा जा रहा है इनमें से किसमें जेमा कप पाया जाता है? किसमें जेमा कप पाया जाता है ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा लीवर वट में जेमा कप पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में आइए, कह रहा है लीवर वट के स्पेरोफाइट में निम्नलिखित में से कौन सी संरचना पाई जाती है? तो कौन सी संरचना पाई जाएगी? तो ऑप्शन सी, पात, सीटा एवं कैप्सूल। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे आइए, कहा जा रहा है इनमें से किस पादप वर्ग का सजावट में बहुत अधिक महत्व है, यानी उसका उपयोग हम लोग सजावट में ज़्यादा करते हैं, तो कौन सा हो जाएगा आपका? टेरिडोफाइट का। किसका? टेरिडोफाइट का। स्थल पर उगने वाला प्रथम पादप कौन है? ये अच्छा सवाल है, इसको ध्यान में रखना है आप सभी को। तो ये जो हो जाएगा आपका टेरिडोफाइट, ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर आते हैं ट्वेंटी सिक्स में कह रहा कहा जा रहा है निम्न में से शंकु किस पादप में बनते हैं? तो किस पादप में जो है वो शंकु आपको बनता हुआ दिखेगा? तो इक्विसीटम। किसमें बनेगा? इक्विसीटम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में आइए, कहा जा रहा है संवहन ऊतक का विकास किस पादप में सबसे पहले हुआ? तो संवहन ऊतक का जो विकास सबसे पहले क्यों, कौन से पादप में हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा टेरिडोफाइट में, ऑप्शन सी। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं हम लोग ट्वेंटी एट, टेरिडोफाइट की प्रभावी अवस्था क्या है? तो ये हो जाएगा आपका स्पेरोफाइट। क्या हो जाएगा? स्पेरोफाइट। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे आइए, गुरु बीजाणु मातृ कोशिका में मीओसिस द्वारा कितने बीजाणु बनते हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चार बनते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी में आइए, कहा जा रहा है इनमें से किस पादप वर्ग में बीज ढके हुए नहीं होते हैं? तो कौन से पादप वर्ग ऐसा होता है जिसके बीज जो है वो ढके हुए नहीं होते हैं? तो जिम्नोस्पर्म। किसमें हो जाएगा? जिम्नोस्पर्म में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, पादप जगत का सबसे बड़ा वर्ग कौन सा है? बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको देखकर ही जाना है। तो ये हो जाएगा आपका एंजियोस्पर्म। ठीक है, पादप जगत का जो सबसे बड़ा वर्ग है वो है एंजियोस्पर्म। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, इनमें से कौन सबसे ऊंचा एंजियोस्पर्म है? तो कौन सबसे ऊंचा होगा? तो यूकेलिप्टस। ठीक है, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, फ्यूनेरिया के बीजाणु अंकुरित होकर बनाते हैं, क्या बनाते हैं? तो ये जो बनाएंगे प्रोटोनीमा बनाते हैं। क्या बनाते हैं? प्रोटोनीमा। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग थर्टी फाइव पे, कहा जा रहा है कि साइकस के क्लोरो क्लोरेलॉइड जड़ में क्या पाया जाता है, है ना। तो साइकस का जो कोरेलॉइड जड़ होता है उसमें क्या पाया जाता है ये आपको बतानी थी। राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, एनाबीना एवं नॉस्टॉक। क्वेश्चन थर्टी सिक्स पे आते हैं, कहा जा रहा है कि सिले सिलेजीनेला किस पादप वर्ग से संबंधित है? तो सिलेजीनेला जो है और सिलेजीनेला जो है वो जो है आपका टेरिडोफाइटा वर्ग से संबंधित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कारा किस प्रकार का शैवाल है? तो कारा जो है वो हरा शैवाल है। हरा शैवाल को क्या बोलते हैं? कारा। ठीक है, इसमें आप ट्रिक लगा सकते हैं जैसे कि कारा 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 और काला। तो हरा कभी-कभी इतना हरा हो जाता है कि वो काला दिखता है, दिखता है ना, तो इस तरह से इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग थर्टी एट पे, ब्रायोफाइट्स की मुख्य विशेषता क्या है? तो ब्रायोफाइट्स की जो मुख्य विशेषता है उनका स्पेरोफाइट गेमेफाइट पर निर्भर रहता है। ये हो जाएगा ऑप्शन सी।
क्वेश्चन नंबर 39, जिम्नोस्पर्म को नग्नबीजी कहा जाता है क्योंकि इसमें क्या पाया जाता है? अंडाशय भित्ति नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें अंडाशय भित्ति नहीं होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 40 पे आते हैं, ठीक है बाबू। क्वेश्चन नंबर 40 में कह रहा है कि फ्यूनेरिया के स्पो स्पेरोफाइट में क्या होता है? फ्यूनेरिया के जो स्पेरोफाइट होता है ना, उसमें जो पाया जाएगा वो पाया जाता है आपका ऑप्शन बी फुट सीटा और कैप्सूल, ठीक है। फ्यूनेरिया के स्पे स्पेरोफाइट में क्या पाया जाता है? फुट सीटा तथा कैप्सूल, ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। तो टोटल 40 सवाल है आप लोगों का, आप लोगों ने कितना सही किया प्लीज़ कमेंट कर कर बताइए आप हमें। और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें सभी दोस्तों को।